मितवा
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much.
कहें धड़कने तुझसे क्या।
Bhaiyaji Kahin की बहस में एक बार फिर स्वागत है। आप सोच रहे होंगे कि लगातार स्टूडियो में मौजूद हैं, कल भी थे, आज भी हैं। हाँ जी, सड़क पर नहीं जा सकते। क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि आंदोलन, आप कहेंगे आप तो कहते थे, बड़ी बड़ी बात कहते थे, सड़क पर ही होना चाहिए। लेकिन मैं एक बात और भी तो कहता था, क्या भूल गए आप? और मैं अक्सर यही बात कहता हूं, आज भी यही बात कह रहा हूं कि मलहम लगा नहीं सकते तो घाव मत दो। कुछ ऐसा होता है डिबेट्स पे, मैं मानता हूं, बार बार मैंने कहा कि अगर आईना लेके चलता हूं मैं या आईना दिखाता हूं तो आईना खुद भी देखता हूं, ये मुझे बहुत अच्छी तरह से मालूम है। शो तो मैं नोएडा से भी कर सकता था बाहर, लेकिन नहीं किया, जानबूझ के नहीं कर रहा हूं। इसलिए नहीं कर रहा हूं कि मलहम लगाया जाना चाहिए। सड़क पर आखिर जो कुछ दिख रहा है वो बेहद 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 दुखद है, बेहद।
बहुत अच्छी बात कर रहे हैं।
ये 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 तवक्को नहीं थी, ये ये नहीं था,
अंदर तक, अंदर तक टच कर रहा है, आप बिलीव करें।
लेकिन अंदर तक टच तो कर रहा है हुजूर अली, लेकिन राजनीति जम के खेली जा रही है। माफ करिएगा, माफ करिएगा हुजूर अली, माफ करिएगा।
राजनीति, राजनीति जो पिछले तीन दिन से सड़क पे कौन खेल रहा है ये हिंदुस्तान देख रहा है, और आने वाली जनरेशन भी आपकी तरफ देख रही है कि आप किस तरफ मुस्तकबिल को लेके जा रहे हैं, भारत किधर जा रहा है ये भारत ही देख रहा है। क्योंकि आप देखिए कि एक ऐसे, हम सुन लीजिए क्यों गिरे हैं, क्यों गिरे हैं, क्यों गिरे हैं कि कुछ लोगों ने हमारे प्रधानमंत्री और हमारे होम मिनिस्टर से नफरत करने का नतीजा है कि वो भारत से नफरत करने लगे, वो भारत को तोड़ने में लगे हुए हैं।
हम इतना गिर गए, हम इतना गिर गए, हम यहां तक आ गए कि हम सड़क पे आ गए।
कोई नफरत नहीं करता, क-, क-, कोई नहीं करता नफरत।
आज देखिए, आज गाजियाबाद में क्या हुआ, आज, आज बुलंदशहर में क्या हुआ, ये आप बताइए।
हमारे प्रधानमंत्री हैं, हमारे होम मिनिस्टर हैं।
मैं, मैं निजामी साहब, मैं कोट करना चाहता हूं, ऑफकोर्स, ऑफकोर्स, पंडित जी, पंडित जी आ रहा हूं, पंडित जी आ रहा हूं, पंडित जी, पंडित जी आ रहा हूं,
पेट्रोल बम लेके चलता हो सर, सर जो पेट्रोल बम लेके चलता हो, जो स्कूल की बच्चों पर पथराव करता हो, मासूम बच्चों की आंख फोड़ देता हो, वो प्रोटेस्टर नहीं है, वो आतंकवादी है। वो प्रोटेस्टर नहीं है, वो आतंकवादी है। वो protest की आड़ के अंदर इस देश की एकता और अखंडता पे चोट कर रहा है प्रतीक जी, उसको उसी भाषा में डील करना चाहिए।
पंडित जी, पंडित जी, पंडित जी, पंडित जी, प्रधानमंत्री ने मौलाना एक बात कही निजामी साहब, उन्होंने कहा कि बीजेपी से इतनी नाराजगी नहीं है, नाराजगी उनकी है मोदी से, और मोदी और मोदी और मोदी से विरोध है, और ये इतना कड़ा विरोध है कि हम कहां तक आ गए। मौलाना ये कोट किया उनका, उनकी बात कह रहा हूं मैं, उन्होंने कहा है ये बात, उन्होंने ये बात कही, उन्होंने कहा कि मोदी से
मोदी जी ने यह भी कहा कि आज जो आप सड़कों पे लोग देख रहे हैं, आप उनके कपड़ों से पहचान सकते हैं कि ये कौन लोग हैं। वो पर्टिकुलर था कि मेजॉरिटी में तो मुसलमान हैं। और दूसरी बात, जो लोग क्यों गुस्से में हैं, मैंने आपके बीच में बात नहीं, लोग गुस्से में इसलिए अमित शाह जी ने डराने की कोशिश की, कहा कि भाई जो भी लोग आना चाहते हैं।
मैं, मैं, let, let me ask, let me ask.
Let me let me
sir, लोग गुस्से में हैं, लोग
जो लोग आना
ask
गुस्से में तो आप देश जला दोगे, लोग गुस्से में है तो आप पेट्रोल बम लोगे, लोग गुस्से में है तो आप रेल की पटरियाँ
चाहते हैं उसमें मुसलमान नहीं है। अरे कौन? वो तो भाजपा के लोग।
let me ask let me
काट दोगे, लोग लोग नहीं, लोग गुस्से में है तो आप क्या इस देश के टुकड़े टुकड़े कर दोगे?
ये दिखाइए, ये आज
लोग गुस्से का तरीका है।
ये साहब मुर्शिदाबाद में एक जो आदमी पकड़ा गया, ये बीजेपी का कार्यकर्ता है, ये बीजेपी का कार्यकर्ता है।
please do not quote sir, please do not quote sir, sir, you are a responsible man sir, you are a responsible man sir.
लोग जो हैं भड़काते हैं। हम आपके चैनल से अपील करना चाहते हैं सबको कि वो ना पत्थर उठाइए ना लाठियां उठाइए।
Yes sir.
जैसे हमने पुलिस हेडक्वार्टर के सामने रात भर प्रदर्शन किया और उनको मजबूर किया कि वो बच्चों को छोड़ें, इसीलिए, इसीलिए नहीं, ये तो गलत है, इसके साथ हम नहीं है।
जरा ये तस्वीर देखिए, ये तस्वीर देखिए, जरा पीछे तस्वीर देखिए।
इसमें लोग, मैं आपको दावे से कह सकता हूं, इसमें भाजपा के लोग शामिल होंगे जो हमें बदनाम करना चाहते हैं, मुसलमानों को बदनाम करना चाहते हैं।
अकेले पुलिस वाले को मारना, अकेले पुलिस वाले को मारना। प्रतीक जी, सीलमपुर में पूरे देश ने देखा है अकेले पुलिस वाले को पहले उसके पैर को तोड़ा गया, फिर उसको लाठियों से मारा गया। यह protest का कौन सा तरीका है? यह गांधी के देश का कौन सा तरीका मुझे बता दीजिए। यह आतंकवाद का नंगा नाच है।
जो अंदर घुस के लड़कियों को घसीटा।
अभी डीसीपी साहब ने कहा है मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता, मुझे चोट कहां से लगी?
हमने उसकी देखिए खंडन करा है, उसको उसको मजम्मत की गई है।
जब आईपीएस अफसर कह रहा है तो ये अधिकार किसने दिया?
जो ये बात सलमान कह रहे हैं, देखिए जो जो बात सलमान कह रहे हैं कि लड़कियों और छात्राओं को मारा गया, आप यकीन माने पूरे भारत के जो लोग हैं, जो हम भारत के लोग जाने जाते हैं संविधान के अकॉर्डिंग, सबने उसको खंडन किया है।
मैं तुम्हारे पास आ रहा हूं बाद में। मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं हुजूर अली, मैं आपसे सवाल, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं यासिर। सवाल यह कि हम विरोध करते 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 यहां इंतहा यहां तक पहुंच गए कि अब मुझे दिख ही नहीं रहा कि क्या सही है क्या गलत है।
नहीं नहीं, देखिए आप विरोध,
एक एक शहर रोज जुड़ता जाता है।
यहाँ पे जितने भी लोग होंगे, मुझे मेरी बराबर उन्होंने विरोध नहीं किया होगा। मैंने किसानों के लिए और किसानों की जो ज़मीनों का अधिग्रहण किया था, आप तब आज तक में थे, कवर करते थे।
मैं जानता हूं जी,
मैंने गांधी के तरीके से किया और पाँच हजार करोड़ रुपया मैंने किसानों को एक्स्ट्रा मुआवजा दिलाया उसी गांधी के तरीके से। कोई हिंसा नहीं, कोई आगजनी नहीं, कोई लूटपाट नहीं, और दस परसेंट सबको जमीन दिलाई। तो अगर कोई ये सोच रहा है, अरे तो
नागर साहब, आपके कैला भट्टा का बताइए आज आज आप ही के शहर जहां के आप रहने वाले हैं, जहां पे आपने आंदोलन किए, कैसी सीख दी कि आज कैला भट्टा में आपने देखा है किस तरह की भीड़ निकल के सामने आई थी, क्या क्या वहां पे लोगों ने पत्थरबाजी करी है? क-, प-, नहीं नहीं, बीच में नहीं, आपसे सच्चाई पूछ रहा हूं, सच्चाई पूछ रहा हूं तो
अच्छा, अच्छा, एक, एक सवाल, एक, एक सवाल।
आपको मैं कह रहा हूं शांत रहिए, धमका नहीं रहा हूं आपको, मैं तरीका बता रहा हूं।
आप हाथ उठा रहे हैं, आप धमका रहे हैं मुझे, आप धमका रहे हैं मुझे, आप मुझे धमका रहे हैं।
देखिए, हिंसा से कोई भी आंदोलन सफल नहीं हो सकता। अगर आंदोलन करके कुछ पाना है तो गांधी का रास्ता है, जो मैंने अपनाया।
बिल्कुल अल्टीमेट। नहीं सर, वही है सर, वही है, वही है, the only way.
और मैंने करोड़ों लोगों, मैंने Hindustan के सत्तर करोड़ लोगों को लैंड एक्विजिशन बिल दिया हमने। कोई गोली नहीं चलाई, कोई लाठी नहीं, प्रेम से भूखे रहे, तीन तीन दिन भूख हड़ताल किया।
नागर जी सही कह रहे हैं, तभी तो प्रियंका गांधी ने कहा अब सड़कों पर आना पड़ेगा, और लोग सड़कों पर आ गए।
तो।
देख लीजिए पूरे देश में आग लगी पड़ी है।
अच्छा साहब, आ, आप मुझे बताइए।
मास्टरमाइंड कौन है? वाड्रा पर।
अच्छा मुझे बताइए।